स्वागत है हकीम साहब।
बहुत धन्यवाद आपका।
हकीम साहब, बात करूं अगर मैं जैतून के सिरके को लेके, तो हमने तो कभी नहीं सुना था कि जैतून नाम का भी एक सिरका आता है। जैतून का नाम हमने ज़रूर सुना है, लेकिन अब जैतून का सिरका भी इतना फ़ायदेमंद हो रहा है, जो शुगर के पेशेंट हैं उनको तो ये राहत दे ही रहा है, उनकी शुगर कंट्रोल भी हो रही है और साथ ही साथ जो रोगी नहीं है उनके लिए भी ये बहुत लाभ दे रहा है।
हाँ देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आम तौर पर लोग नहीं जानते और उनका परिचय मैं नहीं कराया।
जी बिल्कुल।
जैसे गोंदसियाह, सफ़ेद गोंद मोरिंगा, और आने वाले वक्त में भी बहुत सारी चीज़ें मैं नई परिचित कराऊंगा, परिचय कराऊंगा।
जी जी। हम्म। जी। बिल्कुल। जी जी।
मैं बड़ी उससे हिंदी बोलता हूँ, जितनी भी आती है उसमें कोई गलती हो तो माफ़ी।
जी। नहीं नहीं।
तो आने वाले वक्त में भी मैं बहुत सारी नई चीज़ें जो आमतौर पर लोग यानी दवा वाले और हकीम भी नहीं जानते, लेकिन उन पर सबसे पहले रिसर्च होती है कि किस चीज़ के लिए कितना फ़ायदा करते हैं। जब हज़ारों लाखों लोग पर ये इनका अनुभव कर लेते हैं तो फिर पब्लिक कर देते हैं कि ये चीज़ अगर इतनी मिकदार में ली जाए तो लोगों को फ़ायदा हो सकता है। तो फिर क्योंकि मेरे साथ वीवर्स हैं, हिंदुस्तान के 80% लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो वो फिर फ़ायदा उठाते हैं। फिर तो आप देखते ही हैं कि कितनी फीडबैक कॉल्स आती हैं, कितने लोगों को फ़ायदा होता है। लेकिन मैं बस एक ही बात से दुखी हूँ कि जब मैं कोई चीज़ बताता हूँ तो वो मार्केट में असली होती है, लेकिन जब मैं बताने लगता हूँ और लोग लेने लगते हैं तो फिर लोग नकली देना शुरू कर देते हैं।
तो बिल्कुल दर्शकों देखिए, इस चीज़ से तो आप लोगों को सावधान रहना होगा कि जो कीमती रॉ मटेरियल आप लोगों को हकीम साहब बताते हैं वो ना सिर्फ आप लोगों के किसी भी रोग को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, बल्कि आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं क्या वाकई में ये मतलब ऐसा एक ट्रीटमेंट है कि हमें बड़े से बड़े रोग से निजात मिल सकती है। बिल्कुल दर्शकों यकीन मानिए, अपने अनुभव ही आप लोगों के साथ साझा करते हैं हकीम साहब। तो तुरंत आप लोग इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे हैं, अगर आप लोग लाइव हकीम साहब से बात करना चाहते हैं। इसी के साथ कुछ कॉलर्स जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। सुनील जी हरियाणा से, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, मेरे सब, मेरे मैडम दो सवाल हैं जी।
जी बोलिए।
एक तो मेरे जी डिस्क में प्रॉब्लम है sir ji, L L three L four L five है जी, वो चिपकी हुई है बता रहे हैं।
ठीक है।
अच्छा जी, दूसरा फिर एक मेरी मैडम के हैं वो बाल बाल झड़ते हैं, मुंह पर का काले काले धब्बे हैं जी।
हम्म।
जी मेरी उम्र चालीस साल है मैडम,
आपकी उम्र क्या है और वाइफ की?
और उसकी उसकी पैंतीस साल है मैडम उसकी।
ठीक है।
हाँ भाई देखिए, एक तो आपके लिए ऐसा वेस्टर्न टॉयलेट बहुत ज़रूरी है, नहीं है तो सबसे पहले वो लगवाएं, कुर्सी वाला शौचालय, नहीं तो आपको बार बार फ़ायदा होगा, बार बार वही हो जाएगा। ये कोई मामूली परेशानी नहीं है। हमारे जो कमर के डिस्क हैं ये तीन इम्प्रेस हैं आपके, तो आपको देसी टॉयलेट में नहीं जाना, विदेशी में जाना है अपनी ज़रूरत के लिए। ये दवा से भी ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है आप बग़ैर दवा के ही ठीक हो जाए अगर ये घर में हो तो, आप यकीन करें। तो नहीं है तो लगवा लें। और देखिए दो गोंद बता रहा हूँ, एक आपकी पत्नी के लिए और एक आपके लिए। याद रखना कि आपके लिए गोंद स्याह है, अभी मैं जिसका जिक्र कर रहा था काला गोंद, ये असली लेना ज़रूरी है। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम लीजिए, सौ ग्राम भी मिल गया तो आपके रोग के लिए काफ़ी होना चाहिए, लेकिन फ़ायदा पाँच सात दिन के बाद शुरू करता है, ये याद रखना। ये कोई अंग्रेज़ी दवा नहीं कि खाया और दर्द गायब। आपको ज़रूरत पड़े दर्द हो तो अंग्रेज़ी दवा भी ले सकते हैं इसके साथ। ये रोग की जड़ पर काम करता है। आधा आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद लें। पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है, दुनिया का सस्ता इलाज। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम खाएं, लेकिन असली लेना ज़रूरी है। काला गोंद भी कहते हैं, गोंद स्याह भी कहते हैं। नकली भरा पड़ा है, नेट पर भी बहुत नकली डाल दिया है लोगों ने। असली की पहचान आपको होनी चाहिए। आधा आधा ग्राम खाना आपके लिए काफ़ी, अगर सौ ग्राम भी मिल जाता है तो। और आपकी पत्नी के लिए एक और गोंद आता है, वो भी असली लें, गोंद मोरिंगा सफ़ेद। इसमें भी लोगों ने नकली डाल रखा है नेट पे, लाल ये पीला सा ये सब दे रहे हैं और लोगों को फ़ायदा नहीं हो रहा। गोंद मोरिंगा सफ़ेद, ये बर्फ़ी जैसा रंग का होता है, इसका पाउडर बनाइए। एक ग्राम रोज़ाना पानी में मिला के, दूध में मिलाकर या नारियल पानी में मिला के दें। बालों के लिए और चेहरे के निशानों के लिए, छीपों के लिए, मुहासों के लिए, और जो बच्चे की हाइट नहीं बढ़ती, अंडर एज अगर वो लें, उनको भी फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं बिजनौर से निशा जी, स्वागत है आपका।
अस्सलाम
जी वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम।
सर, मेरे बेटे को मैंने मंगवाया था माजून आर केयर, तीन महीने हो गए।
हम्म।
सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपको अल्लाह पाक उम्र दराज करें।
फ़ायदा हो गया बच्चे को?
दूसरी जी, मेरे बेटे को बहुत फ़ायदा, बहुत। अब कभी कभार है जो कभी कभार जो उसे थोड़ा सा खांसी हो जाती है, थोड़ा सा दमा था बेटे का, बहुत फ़ायदा है बहुत।
जी बेटा। और कोई सवाल है आपका तो अभी कर लीजिए।
और मेरा सवाल ये है, मैंने भी सिया गोंद मंगवाया था, मुझे भी, मैंने तभी मंगवाया, मुझे भी ढाई महीने हो गए। मेरा भी बहुत बहुत मुझे बहुत आराम है, बहुत आराम।
और तीसरा सवाल <laughs> तीसरा सवाल मेरा ये है सर,
बहुत धन्यवाद।
जी।
मेरा चेहरा जो है बहुत मुरझाया मुरझाया, स्किन बहुत बेकार हो रही है, थोड़ी सी नमी नमी झुर्री है, तो मेरे चेहरे पे शबाब और ग्लो लाने के लिए कोई अच्छा नुस्खा बताएं।
हम्म। ठीक है।
अरे ज़रूर बताएंगे। सबसे पहले तो आपने हमें खुश कर दिया, बच्चे को भी फ़ायदा, आपको भी फ़ायदा, और ये हमारा फ़ायदा कि आपकी दुआ हमें मिल गई। देखिए, बच्चे को अभी छोड़ना नहीं, अगर कभी-कभी होता है ये पाँच महीने लेना चाहिए, पाँच छः महीने, तो अभी उसको और देना, माजून आर केयर दे रहे हैं ना आप, और देना, ये दुनिया के अच्छे नुस्खों में से है। आपको गोंसिया जब तक पूरा दर्द ना हो चला जाए, वैसे तो जितना आपने हासिल किया होगा उसी में फ़ायदा मुमकिन है। और वेस्टर्न टॉयलेट ज़रूर लगवा लें ताकि दोबारा से ना हो। वो देसी टॉयलेट में बैठने से ये बार बार होता है, फिर आप मुझसे शिकायत मत करना। अब चेहरे के ग्लो, शबाब और सिलवटें और छीपें हो जाती हैं। अब मर्दों को तो कुछ नहीं, लेकिन औरतों को सबसे ज़्यादा लगाव अपने शबाब से होता है, मैं जानता हूँ। तो देखिए, गोंद मोरिंगा सफ़ेद भी असली लें, गोंद मोरिंगा सफ़ेद असली लेना है, असली मिल गया तो आपकी ये फ़ायदा भी मुमकिन है। एक ग्राम रोज़ाना नारियल पानी में मिलाकर, दूध में मिलाकर या पानी में मिलाकर, जैसे आपके हालात है, सबको फ़ायदा देता है। ये भगवान की ऐसी देन है जिसको असली मिल गया, उसके चेहरे पर शबाब। देखिए, मैं बुढ़ा आदमी, मैं भी खाता हूँ कभी कभी, तो लोग मुझे बुढ़ा ही नहीं मानते। मैं बताता हूँ मैं साठ सिक्सटी प्लस हूँ, कोई यकीन ही नहीं करता। मैं क्या करूँ। बाल भी हैंगे मेरे, बालों के लिए बहुत अच्छा है। मेरे भी गिरने लगे थे बाल, मैंने तो नारियल पानी में मिला के ही खाया। बुढ़े आदमी के बाल जवानों से ज़्यादा है। मेरे सारे यार दोस्तों के सारे टकले हो गए, अब वो मानते नहीं मेरी बात। और आप मानिए, इसे इस्तेमाल करिए और फ़ायदा उठाइए। जो भी नुस्खे से आपको फ़ायदा हो पूरे सब में प्रचलित कर दीजिए, अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ससुराल में, मैके में, किसी को भी दर्द हो उसका रोग मुक्ति की जिम्मेदारी भी आपकी होती है। ये मेरा आपसे अनुरोध है।
पंजाब से हैं लता जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
नमस्कार वीर जी।
आदाब जी, धन्यवाद।
हाँ, वीर जी हमने ना लहसुन वाला बनाया था जूस निकाल के,
हम्म,
उसमें लहसुन जो हम ग्राइंड करके पा सकते हैं और कितना पाएं?
ठीक है, ठीक है।
जी।
और कोई सवाल तो नहीं आपका?
हाँ जी है जी। अगर मैं संतरा और किन्नू खा लूं
हम्म,
हम्म।
तो मेरे को तंग करता है, यानी कि डकारें आने लगती हैं।
अच्छा,
जी।
हाँ जी।
हाँ, हजम करता है संतरा और किन्नू और नींबू हजम करता है। डकार अगर एक दो बार आ जाती तो कोई बात नहीं है। इसका काम हाजमा है क्योंकि इसमें विटामिन सी है और बहुत ज़्यादा है तो फिर इलाज भी है इसका। अच्छा, ये जो लहसुन का लोग समझ नहीं पाते, लहसुन एक लीटर जूस निकालना है या लहसुन छील के उसको इतना बारीक पीस लें कि वो एक किलो के करीब हो, चाहे वो ग्राइंडर में पीसें या कुछ भी पीसें। आजकल तो सब घरों में ग्राइंडर है, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। एक किलो का एक किलो ही आप अगर पीस दें तो फिर वो जूस निकालने की भी ज़रूरत नहीं, बारीक हो जाए बस, खूब बारीक के तरल पदार्थ सा हो जाए वो। और फिर इनको मिलाकर आप तीन तीन चम्मच दो तीन बार दिन में खाने के बाद लिया करें। दुनिया का अच्छे नुस्खों में कहलाता है ये, ये अरबी नुस्खा कहलाता है। अरब में जैतून का सिरका पैदा होता है, लेकिन यहाँ पर लोग इसको बनाते हैं तो कोई गन्ने का सिरका डाल देता है, इसमें कोई अंगूर का डाल देता है, कोई जामुन का डाल देता है, तो कोई सेब का डाल देता है। तो वो काम करें तो अधूरा करें, ये पूरा काम करता है अपना। आप कभी इसको बनाएं, आप बना ही रहें और इस्तेमाल करें तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। ममता त्यागी जी यूपी से स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्ते मैडम।
हेलो।
हाँ जी नमस्ते मैडम।
हेलो।
हेलो नमस्ते मैडम।
जी नमस्कार।
हाँ जी मैडम हकीम जी से बात करवा दो।
जी त्यागी साहब बताएं क्या सवाल है, मैं सुन रहा हूँ।
हाँ हाँ जी नमस्ते हकीम जी।
जय हिंद।
हकीम जी आपका एक तो बहुत बहुत धन्यवाद देना है जी। मिसिज को दर्द था घुटनों वगैरह में बहुत ज्यादा कमर में,
हम्म,
हम्म।
और उनको आराम है अब बिल्कुल ठीक हो गया। वो सिया गोंद से मतलब अस्सी परसेंट तो आराम है उन्हें, अब तो दिक्कत नहीं है जी।
बहुत बहुत मुबारक। कहाँ से लिया था सियाह गोंद असली?
हाँ जी आपके ही करोल बाग से मंगाया था जी हकीम जी, वहाँ डॉक्टर साहब हैं काकिल खान आपके जी, उन्हीं से मंगवाया था जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, और कोई सेवा?
तो हाँ पहले आराम जी जी पहले आराम नहीं हो रहा था जी हकीम जी, लेकिन आपसे जब बात हुई और आपने बताया जी ये टॉयलेट वगैरह आपका इंग्लिश होना चाहिए और ये आपकी कुछ लापरवाही हो रही है, तो
हम्म
जी।
इस बार बहुत आराम हो गया जी हकीम जी।
भाई मैं तो बड़ा खुश हो गया, बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया त्यागी जी।
तो <laughs> हाँ जी
और देखिए हमारे साथ भी त्यागी जी बैठे हुए हैं, ये भी खुश हो गई।
अच्छा जी अच्छा।
और कोई सवाल बताइए।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी दिक्कत ये है हकीम जी, इसके सीधे हाथ की तरफ जो सीधा वाला जबड़ा है ना जी मुंह का,
हम्म हम्म हम्म
हम्म।
उसमें दर्द है कई साल से और उसमें आराम नहीं हो रहा बहुत ज्यादा, उसमें आग सी बलती है और वो हल्का फुला हुआ भी रहता है, सूजन जैसे हो जाती है मसूड़े में।
हम्म
और डॉक्टर को बहुत डॉक्टरों को दिखा लिया जी, और दो तीन दाढ़ भी उपाड़ दी उन्होंने डेंटिस्ट ने इस चक्कर में कि शायद इसकी वजह से दिक्कत है।
हम्म।
अरे
कोई कह रहा है उसमें कुछ जबड़े में गैप आ रहा है, कोई जोड़ में बताता है जी, और रिपोर्ट सारी करा ली उसमें कुछ नहीं आता है जी।
जी।
क्या क्या आयु है आपकी पत्नी की?
ये फोर्टी एट ईयर जी, अड़तालीस सालों की जी।
ठीक है। अच्छा देखिए, एक तो ये कि <coughs> मेरा काम है आपको सच्चा मशवरा देना। भगवान ने आपको फ़ायदा दिया, उसके नाम पे किसी गरीब की कुछ मदद ज़रूर करें ताकि भगवान भी खुश हो जाए। नाम मेरा ज़रूर हो रहा है, लेकिन मैं ना आपको नुकसान पहुंचा सकता हूँ ना फ़ायदा। मैं तो अपना जो अनुभव है वो शेयर करता हूँ। अब आपको भगवान ने फ़ायदा दे दिया, बहुत बहुत शुक्र करें और इसका प्रचार प्रसार करें अपने सब भाइयों में, रिश्तेदारों में, गांव में, दोस्तों में, ससुराल में, मैके में। उन लोगों को भी फ़ायदा होना चाहिए। देखिए, दुनिया बड़ी जालिम है और बताती नहीं, फ़ायदा भी हो जाता है तो लेकर बैठ जाते हैं। आप ऐसे मत बनना, आप सबको बताइए कि भाई फ़ायदा हो जाता है। और मैंने कहा था कि आप सब्र रखें, संयम रखें, क्योंकि ये इलाज ही संयम रखने वाले का है। अब मेरा काम ख़त्म हो गया, आप जितना प्रचार प्रसार करेंगे इसका उतना ही लोगों को फ़ायदा होगा, इतना ही भगवान खुश होगा। तो मेरी तरफ से आपको ये निवेदन है कि असली चीज़ का खूब, लोग नकली का वो करते हैं, आप असली का करिए ताकि मैं भी खुश हो सकूं और आपको भी कहीं ना कहीं पुण्य मिलेगा कि लोगों को रोग मुक्त होना चाहिए। जितना आपका दायरा है, जितना आपकी पहुंच है जिन लोगों तक भी, वो रोग मुक्त होने चाहिए। नहीं तो लोग बीस बीस तीस तीस साल से तकलीफ़ में है। मैं चाहता हूं कि ऐसे लोग ठीक हो। ये नुस्खा अपने पास लिख के रखिए, कैसे खाना है सबको समझाइए। और मुझे बहुत ही अच्छा लग गया कि आपने मुझे फ़ोन करके बता दिया। अब देखिए, ये आप जानते हैं पेट्रोल जो स्कूटर में डालते हैं ना पेट्रोल, ये पेट्रोल वो कॉटन में भिगो के अपनी पत्नी के जहाँ पर वो है ना जगह इम्प्रेस, वहाँ पर ऐसे लगा के हटा लिया करिए रोज़ाना। थोड़ा सा मुंह लटका लें ऐसा करके, एक दिन में एक बार करें और तीन दिन लगातार करें बस, और मुंह लटका लिया करें ऐसे वो लगा के पेट्रोल या स्प्रिट। स्प्रिट जो डॉक्टर सिरिंज पे ऐसे साफ करके आपके इंजेक्शन लगाता है ना, वो इन दोनों में से कोई भी मिल जाए तो आप लगाएं। और एक नुस्खा है, आप चाहें तो उसे बना लें। सपिस्तान लिख लीजिए, सपिस्तान उन्नाब अलसी, सपिस्तान उन्नाब अलसी। और आपके किचन के गरम मसालों पीपलें होती हैं वो, सपिस्तान उन्नाब अलसी सौ सौ ग्राम और तीस ग्राम पीपलें आपके किचन के जो गरम मसालों में होती हैं, आपकी पत्नी जानती होंगी, पीपला मूल भी कहते हैं इसे, वो तीस ग्राम, बाकी चीज़ें सौ सौ ग्राम पाउडर बनाएं और एक चम्मच सुबह खाली पेट, निहार मुँह जिसे कहते हैं, खिलाएं।
छोटा चाय का चम्मच एक गर्म गिलास पानी पिला दें और ऐसा आप एक दो महीने लगातार कर सकते हैं।